सुप्रभात बच्चों। बच्चों, आज मैं आपको आपकी हिंदी व्याकरण से पाठ छः समास को समझाने जा रही हूँ। बच्चों, हिंदी व्याकरण में समास का बहुत महत्व है। समास का अर्थ होता है संक्षेपीकरण। बच्चों, इसको हमको अच्छे से समझने के लिए इसे विस्तृत रूप से पढ़ना पड़ेगा, तभी हमको समझ में आएगा कि समास क्या है। तो चलिए बच्चों, समास को समझने के लिए हम समास को अच्छे ढंग से पढ़ें और समझें। पाठ छः, समास। पिछले अध्याय में हमने पढ़ा कि उपसर्ग और प्रत्यय के मेल से नए शब्दों का निर्माण होता है। हमने जाना बच्चों कि उपसर्ग और प्रत्यय जो होते हैं वे शब्द नहीं शब्दांश होते हैं। उपसर्ग शब्द के पहले लगाए जाते हैं और प्रत्यय शब्द के अंत में लगाए जाते हैं। ये शब्द के अंश होते हैं और इससे क्या होता है कि एक नए शब्द का निर्माण होता है और उसके अर्थ में भी परिवर्तन होता है। बच्चों, ठीक इसी प्रकार समास के द्वारा भी शब्द निर्माण होता है। निम्नलिखित को ध्यानपूर्वक पढ़िए। जैसे बच्चों, यहाँ पर दो खंड दिए गए हैं, खंड क, खंड ख। गंगा का जल गंगा जल, दाल और चावल दाल चावल, वन में वास वनवास, चार राहों का समूह चौराहा, नीले रंग का कमल नील कमल। क तथा ख में दिए गए उदाहरणों को पढ़कर ज्ञात होता है कि क वर्ग में शब्दों का समूह जबकि ख वर्ग में एक शब्द है। शब्द समूह के इस संक्षिप्त रूप को समस्त पद या सामासिक शब्द कहा जाता है। बच्चों, इसका सीधा सा यही अर्थ है कि जो शब्द के समूह होते हैं उनको संक्षिप्त करके हम शब्द बनाते हैं। अर्थ वही रहता है लेकिन शब्द छोटे हो जाते हैं। जैसे यहाँ पर तीन फल दिए गए हैं तो हम तीन फल न कह के, तीन फलों का समूह न कह के अगर हम त्रिफला कहते हैं तो उसका अर्थ भी वही होता है। यहाँ पर रावण का चित्र बना हुआ है जिसके दस सिर हैं तो हम दस सिरों वाला न कह के रावण को हम दशानन कहते हैं। तो हमको समझ में आता है कि यह शब्द रावण के लिए बोला गया है। तो बच्चों, इस प्रकार हम समास की परिभाषा ऐसे कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक पदों को मिलाकर सार्थक शब्द बनाने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। इसमें पहला पद पूर्व पद और दूसरा पद उत्तर पद कहलाता है। गंगा जल में गंगा पूर्व पद है तथा जल उत्तर पद है। बच्चों, इसमें ये बताया गया है कि पहला पद पूर्व पद और दूसरा पद उत्तर पद, मतलब पहला शब्द दूसरा शब्द, पहले शब्द को पूर्व पद और दूसरे शब्द को उत्तर पद कहा गया है। समास विधि से बना नया शब्द समस्त पद कहलाता है। तो बच्चों, समास का अर्थ हमको समझ में आ गया कि दो या दो से अधिक पदों को मिलाकर सार्थक शब्द बनाने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। चलिए इसको और भी अच्छे ढंग से समझा जाए। समस्त पद के अंगों को अलग-अलग करने की प्रक्रिया को समास विग्रह कहते हैं। बच्चों, जैसे हमने जाना कि शब्द समूहों का हमने एक शब्द बनाया, उसी तरह से उसको जब हम अलग करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? समास विग्रह। गंगा जल का विग्रह होगा गंगा का जल। पहले हमने क्या जाना कि गंगा का जल को हमने गंगा जल एक शब्द बनाया, और अब जब हमने इसको विग्रह किया, अलग किया, विग्रह का अर्थ होता है अलग करना, तो वह हो गया गंगा का जल। अब बच्चों हम जानेंगे कि समास के कितने भेद होते हैं, प्रकार भी कह सकते हैं। समास के बच्चों छह भेद हैं। समास के छह भेद हैं। पहला हमारा है अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्विग समास, द्वंद्व समास, कर्मधारय, बहुव्रीहि। तो चलिए अब इन समासों को हम अच्छे से क्रम बाई जानें और समझें कि कैसे कैसे इनमें समास का पद बनता है शब्दों का और कैसे विग्रह होता है। पहला हमारा है अव्ययी भाव समास। जिस समस्त पद का पहला पद अव्यय हो, तथा संपूर्ण सामासिक पद भी अव्यय हो। बच्चों, अव्यय का अर्थ होता है वे शब्द जो कि रूढ़ होते हैं, जिन्हें हम परिवर्तित नहीं कर सकते। अव्यय की तरह कार्य करे, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे जिस समस्त पद का पहला पद अव्यय हो तथा संपूर्ण समासिक पद भी अव्यय की तरह कार्य करे, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे समस्त पद है यहाँ पर यथाशक्ति, तो विग्रह होगा शक्ति अनुसार। प्रतिदिन प्रत्येक दिन, भरपेट पेट भरकर, आजन्म जन्म भर। अव्ययी भाव समास का पूर्व पद प्रायः यथा प्रति आ होता है। अब हम दूसरे समास की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है तत्पुरुष समास। जिस समस्त पद का उत्तर पद अर्थात दूसरा पद प्रधान होता है, बड़ा होता है, और जिसमें कारक चिन्ह परसर्ग का लोप हो जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे समस्त पद है यहाँ पर राजपुत्र, विग्रह करने पर हो गया राजा का पुत्र। वनवास वन में वास, तुलसीकृत तुलसी द्वारा कृत रचित, जन्मांध जन्म से अंधा, मार्ग व्यय मार्ग के लिए व्यय, घुड़सवार घोड़े पर सवार। बच्चों, अब हम चलेंगे तीसरे समास की ओर, द्विगु समास। जिस समस्त पद का पहला पद संख्यावाची हो। ध्यान दीजिए, जब भी इसका शब्द होगा तो उसका पहला शब्द जो होगा वो संख्या होगा। संख्यावाची हो वह द्विगु समास कहलाता है। जैसे समस्त पद है चौराहा, चौ का अर्थ है चार, तो हमने समझ लिया कि चौ का अर्थ है चार जो कि संख्या है, तो इसका विग्रह हो गया चार राहों का समूह, जहां से चार रास्ते निकलते हों। पंचवटी पांच वटियों, पीपल, what, हरड़, बेल और अशोक का समूह। सप्तऋषि सात ऋषियों का समूह। बच्चों, अब हम चलेंगे चौथे समास की तरफ, द्वंद्व समास। जिस समस्त पद के दोनों पद समान स्तर के हों, कोई किसी से कम न हो, उनके विग्रह में और अथवा या लगता हो, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे बच्चों, इसमें समझना है कि जो दो शब्द हैं वो किसी से भी कम नहीं हैं, दोनों शब्दों का महत्व है तो उनके बीच में हम और या या लगाते हैं। जैसे यहाँ पर दिया है रात दिन, तो यहाँ पर हो गया रात और दिन। सुख दुख, बीच में योजक चिन्ह लगा है जो दोनों शब्दों को जोड़ रहा है। सुख और दुख, धर्माधर्म, धर्म और अधर्म, दाल चावल, दाल और चावल, तीन चार, तीन या चार। अब बच्चों हम पांचवें समास की ओर बढ़ेंगे, कर्मधारय समास। जिस समस्त पद के दोनों पदों में विशेषण विशेष अथवा उपमान उपमेय संबंध हो, वहाँ कर्मधारय समास होता है। जैसे समस्त पद है आपका नील कमल, विग्रह करने पे हुआ नीले रंग का कमल। तो यहाँ पर बच्चों कमल की विशेषता बताई गई है, कमल विशेष है और नीला रंग विशेषण है। महाराज महान राजा, महान विशेषण है, राजा विशेष शब्द है। चरण कमल, चरण रूपी कमल, यहाँ पर चरण उपमान है और कमल उपमेय है। चंद्रमुख चंद्रमा के समान मुख, चंद्रमा उपमान है जिसकी उपमा की जा रही है और मुख उपमेय है। विद्याधन विद्या रूपी धन, विद्या उपमान है और धन उपमेय है। अब हम बच्चों बहुव्रीहि समास के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों जिस समस्त पद में कोई भी पद प्रधान न हो और दोनों पद किसी अन्य अर्थ का बोध कराएं, वहां बहुव्रीहि समास होता है। जैसे समस्त पद है लंबोदर, लंबा उदर है जिसका, ये किसके लिए कहा जाता है? गणेश जी के लिए। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, शिव जी। पीतांबर, पीले हैं अंबर, वस्त्र जिसके श्री कृष्ण। दशानन, दश आनन मुख है जिसके रावण। चतुर्भुज, चार भुजाएं हैं जिसकी विष्णु। चतुर्मुख, चार मुख हैं जिसके ब्रह्मा। चंद्रशेखर, चंद्र है जिसके शिखर, मस्तक पर शिव। कुछ सामासिक शब्द ऐसे हैं जो कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों समासों में पाए जाते हैं। इनके अंतर को समझना होगा। कर्मधारय समास के पदों में विशेषण विशेष अथवा उपमान उपमेय का संबंध होता है। जैसे कमल नयन में कमल उपमान और नयन उपमेय है, कमल के समान नेत्र वाले।
बहुव्रीहि समास में समस्त पद ही विशेषण का कार्य करता है और किसी अन्य अर्थ का वाचक होता है, जैसे पीताम्बर। पीत जिसका अर्थ होता है पीला, अंबर वस्त्र है, जिसके अर्थात श्री कृष्ण के लिए कहा जाता है। समास का निर्धारण विग्रह पर आधारित होता है, जैसे लंबोदर लंबा उदर, ये कर्मधारय समास है। लंबोदर लंबा उदर है जिसका, गणेश जी बहुव्रीहि समास है। द्विग और बहुव्रीहि समास में भी हमको अंतर जानना होगा। द्विग समास का पहला पद संख्यावाची होता है, जबकि बहुव्रीहि समास का सारा पद विशेषण का काम करता है तथा अन्य अर्थ की ओर संकेत करता है। विग्रह करने से अंतर का पता चलता है। त्रिफला तीन फलों का समूह द्विग समास है। चतुर्भुज चार भुजाओं का समूह द्विग समास है। चतुर्भुज चार भुजाएं हैं जिसकी अर्थात विष्णु बहुव्रीहि समास है। तो बच्चों, हमने इस पाठ के द्वारा अच्छे से समास के बारे में समझा कि समास किसे कहते हैं। दो पदों के सार्थक मेल को समास कहते हैं। मेल से बना शब्द समस्त पद कहलाता है। समस्त पद को पूर्व स्थिति में लाना समास विग्रह कहलाता है। समास के कुल कितने भेद हैं? छह भेद हैं। अव्ययी भाव, तत्पुरुष, द्विग, द्वंद्व, कर्मधारय और बहुव्रीहि समास। वर्णों का मेल संधि कहलाता है तथा शब्दों का मेल समास कहलाता है। बच्चों, आप लोगों ने इसे ध्यानपूर्वक सुना और समझा। आशा है कि आपको समास अच्छे से समझ में आ गया होगा।